नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपको अजोला के बारे में बता रहा हूँ, जो कि अजोला की इकाई कैसे तैयार की जाती है और अजोला लगाने की विधि। जैसे आप देख रहे हो, ये पानी का एक टैंक बनाया हुआ है, जिसको कैरी बोलते हैं। इसके अंदर एक फीट की गहराई में पानी भरा हुआ है और नीचे क्या है कि रेत है ना, जो कि किसी की छानने की सहायता से बालू रेत को इसके अंदर डालना है, जो कि आधा इंच इंच भर वो रेत इसके पूरे पानी के अंदर नीचे तलिए में डालनी है। और उसके बाद में ये सूखा हुआ गोबर है, जो कि ये कैरी है अठारह इंटू चार की। इसके लिए ये गोबर है, इसके अंदर डाला हुआ कम से कम दस या बारह, दस के जी गोबर है ये, जो कि सूखा हुआ गोबर है। और इसका पानी है ना, वो साफ़ पानी इसके अंदर डालना है। और ये है ताज़ा गोबर है, जो कि पाँच छः के जी ताज़ा गोबर है। इसको भी पानी के अंदर भिगोया हुआ है अब तो और अच्छी तरह से ये भीग घुल जाएगा। उसके बाद इसको भी इसके टैंक के अंदर डालना है, जो कि ये तो गोबर है, गीला गोबर है, जो कि पूरा पूरा ही अंदर डालना है। और इसका पानी है ना, वो पानी अंदर डालना है। इसके बाद में क्या है कि जैसे ये देख रहे हो, इसके ऊपर ये ये जो धूल डाली थी, उसके ऊपर कचरा आया है। इस कचरे को आ, किसी की सहायता से इस कचरे को बाहर निकालना है और उसके अंदर ये डाल देना है। और ये एक दिन रहने के बाद में अजोला डालनी, जैसे आज तैयार कर दिया है तो कल इसके अंदर अजोला डालनी है। नमस्कार सर।